durg जिला पंचायत और जनपद पंचायत के मार्गदर्शन पर जल संरक्षण की दिशा में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन हुआ, जिसमें नारी शक्ति से जल शक्ति का अभियान चलाकर भूजल को प्रोत्साहित किया गया।
durg कलेक्टर ऋचा प्रकाश चौधरी के निर्देशानुसार जिला पंचायत और जनपद पंचायत द्वारा जल संरक्षण को लेकर जिला स्तरीय विभिन्न आयोजन किए गए। इस दौरान ग्राम गाड़ाडीह, जनपद पंचायत पाटन और ग्राम पंचायत पथरिया ब्लॉक धमधा में हरित ग्राम सप्ताह जल संरक्षण अभियान कार्यक्रम किया गया। इसके लिए 5 जून 2024 से 12 जून 2024 के मध्य निर्मित सोख्ता गड्ढों की संख्या बढ़ाने के लिए जन जागरूकता अभियान चलाया गया, जिसके तहत ग्राम पंचायत गाड़ाडीह और पथरिया ब्लॉक में कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस दौरान मुख्य कार्यपालन अधिकारी अश्वनी देवांगन द्वारा बताया गया कि भूजल को रिचार्ज करने एवं जल भराव को लंबे अवधि तक रोकने सोक पिट एवं वाटर हार्वेस्टिंग संरचना मदद करती है और साथ ही वर्षा के जल के प्रभावी प्रबंधन के लिए उपयुक्त स्थानों की पहचान कर सभी सार्वजनिक नलकूप, हैंडपंप के पास सोक पिट का निर्माण तथा सार्वजनिक पक्का भवनों में वाटर हार्वेस्टिंग संरचना बनाने के लिए आमजन ग्राम पंचायतों गाड़ाडीह में नारी शक्ति से जल शक्ति का अभियान चलाकर भूजल को प्रोत्साहित किया गया। साथ ही पर्यावरण संबंधित बच्चों द्वारा मॉडल का जल संरक्षण के संबंध में मॉडल आर्ट बनाया गया। पेंटिंग, रंगोली, नुक्कड़ नाटक के माध्यम से जल संरक्षण के लिए प्रेरित किया गया। इस दिशा में गांव के ग्रामीणों को जल प्रहरी श्री नीरज वानखेड़े स्वप्रेरणा रेन वाटर हार्वेस्टिंग, वर्षा के जल को संग्रह करने के लिए गांव घरों में एकत्रित करने का सरल तरीका बताया। इससे वर्षा का जल सीधे भूजल में संग्रहित हो जाता है। कार्यक्रम में छोटे बच्चों और महिलाओं द्वारा भी भागीदारी लेकर नाटक और कविता के माध्यम से जल संरक्षण के महत्व को समझाया गया। इस मौके पर उपस्थित सभी को जल संरक्षण हेतु शपथ भी दिलाई गई। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.